हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 16 मार्च 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या सीधा parivartan ias Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे, एक इन्फॉर्मेशन आई है कि अवर 60% ऑफ ओबीसी, एससी पोस्ट जो है वो वैकेंट है आईआईएम के अंदर, यानी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट के अंदर, और 93% जो एसटी के लिए रिजर्व पोस्ट हैं प्रोफेसर्स को लेकर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के अंदर वो अनफिल्ड है, यानी कहीं ना कहीं वो भरी नहीं गई है। एक डिटेल जो है वो यहाँ पर पब्लिश की गई है। यहाँ पर आप देखेंगे कि वेरियस सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, चाहे वो एससी हो, एसटी हो, ओबीसी हो, वहाँ पर वैकेंसी जो अभी भी खाली पड़ी है। संस्कृत सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो, इग्नू हो, आईआईटी नॉन फैकल्टी हो, आईआईएम हो, इंडियन आईआईएसईआर हो, आई आईआईएससी यानी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस हो, जितनी भी इंस्टीट्यूट है हर में आपको वैकेंसी जो है वो खाली दिखाई देगी। इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे वेरिएशन बहुत ज़्यादा है इन सब के बीच में, क्योंकि आपको पता होगा इस टाइम बजट सेशन का सेकंड पार्ट जो है वो चल रहा है और वहाँ पर क्वेश्चन आवर होते हैं, डिस्कशन होते हैं। तो एजुकेशन मिनिस्ट्री की तरफ से ये डिटेल दी गई कि 40% वैकेंसी जो है वो अभी भी खाली पड़ी है, चाहे वो एससी के केस में हो, चाहे एसटी कम्युनिटी हो, चाहे ओबीसी की कम्युनिटी के बारे में हो। इन सब के अलावा यहाँ पर आप देखेंगे चाहे वो आईआईटी हो, आईआईएम हो या दूसरी यूनिवर्सिटीज़, वहाँ पर भी सेम पोस्ट इस तरह की खाली आपको देखने को मिलेगी। Central education institution reservation in teachers cadre act 2019 के बाद जो है ओबीसी कम्युनिटी के लिए रिजर्वेशन को जो इम्प्लीमेंटेशन कर दिया गया है। यहाँ पर वैकेंसीज का खाली होना, जैसे आईआईटी, आईआईएम, इन बड़े इंस्टीट्यूट में जिसकी, जिसको एक तरीके से एजुकेशन का हब माना जाता है, जिसके लिए बच्चे प्रिपरेशन करते हैं, अगर यहाँ पर वैकेंसी खाली होगी तो ये एक गलत मैसेज आता है। और क्या आ, इसीलिए ये एक बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से दुनिया के टॉप 100 इंस्टीट्यूट्स में भारत के इंस्टीट्यूट जो है वो कहीं ना कहीं पिछड़ जाते हैं, क्योंकि हमारे पास फैकल्टी पूरी की पूरी फिल नहीं हो रही है, राइट। इसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू सेम चीज़ें, कोविड नाइन्टीन के केसेस जो है लगातार सर्ज हो रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं, और इसके पीछे एक बड़ा रीज़न जो है लेग्जिटी कह सकते हैं, चीज़ों को बहुत ही लाइटली ले रहे हैं कि कुछ नहीं होगा, बिल्कुल नॉर्मल चीज़ें हैं, और उसकी वजह से नंबर ऑफ़ केसेस जो है वो कंटिन्यू राइज हुए। ये नंबर ऑफ़ केसेस जो है कुछ स्टेट्स के अंदर जो है वो बढ़ रहे हैं, जिसमें महाराष्ट्र, तमिलनाडु, पंजाब, मध्य प्रदेश, दिल्ली, गुजरात, कर्नाटक, हरियाणा, ये कुछ स्टेट है जहाँ पर नंबर ऑफ़ केसेस जो कंटिन्यू राइज हुए। तो इनके अंदर बहुत ज़्यादा हल्के में लेना, बहुत ज़्यादा लाइटली लेना, ये कहीं ना कहीं बड़ा रीज़न इसमें है, राइट। इसके बाद इसी पेज पे आप जाएंगे राइट हैंड साइड पे एक बिल जो है प्रेजेंट किया जाएगा, bill to define Delhi LG's power moved in Lok Sabha, यानी एक बिल जो था वो प्रपोज किया गया है लोकसभा के अंदर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर द्वारा, जो कि दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं उनकी पावर को डिफाइन करेगा। और होम मिनिस्ट्री ने जो 1991 में एक एक्ट आया था, सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बोलते हैं, जिसके थ्रू दिल्ली के अंदर national capital territory of Delhi के अंदर गवर्नमेंट बनाई गई और कहीं ना कहीं एक असेंबली क्रिएट करेगी जिसके अंदर कुछ प्रोविजंस को छोड़ के बाकी सारी पावर जो उनको दी जाती है। इनके अलावा इसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर article two three nine double A ये ध्यान रखेंगे, दो दो चीज़ें ध्यान रखनी। पहला article two three nine double A जो है वो कहीं ना कहीं दिल्ली को दिल्ली से की असेंबली से रिलेटेड है। इसके अलावा सिक्सटी नाइन अमेंडमेंट जो है वो संवैधानिक संशोधन वो भी कहीं ना कहीं दिल्ली की Delhi as a union territory जिसमें नेशनल कैपिटल टेरिटरी या वहाँ पर असेंबली बनेगी, गवर्नमेंट बनेगी, उससे रिलेट करता है। इन सब के अलावा पब्लिक ऑर्डर, पुलिस और लैंड यानी ज़मीन, ये पब्लिक ऑर्डर और पुलिस, इन चीज़ों को छोड़ के बाकी जो पावर होती है स्टेट को वो उनको दी गई है। याद रखिए दिल्ली एक फुल फ्लेज स्टेट नहीं है। इनके अलावा 2021 में इस तरह का बिल जो है प्रेजेंट किया जाएगा, वेरियस सेक्शंस को इसमें कुछ चेंजेस किया जाएगा। 2018 में सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट आई थी दिल्ली गवर्नमेंट वर्सेस एलजी के मामले में, और उस केस में बेसिकली सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि एलजी यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास कोई डिस्क्रिशनरी पावर नहीं है, यानी उनकी अपनी मनमर्जी से नहीं, जो भी कैबिनेट उनको सलाह देती है उसके अकॉर्डिंग जो है उनको रूल फॉलो करना चाहिए। वो केवल रेयर केसेस में ही अपने एक तरीके से स्वनिर्णय या डिस्क्रिशनरी पावर को फॉलो कर सकते हैं, हर एक केस में नहीं। अगर कैबिनेट उनको कुछ सलाह देती है तो उसके अकॉर्डिंग उनको काम करना चाहिए, और दोनों का लेफ्टिनेंट गवर्नर और दिल्ली की गवर्नमेंट कोऑर्डिनेशन होना चाहिए ताकि जो दिल्ली है उसका एक तरीके से वेलफेयर किया जा सके, राइट। इसके बाद पेज नंबर एट पे हम जाएंगे और पेज नंबर एट पे यहाँ पर आप देखेंगे बी फेंस करके एक चीज़ दी गई है ताकि एलिफेंट अटैक को कहीं ना कहीं रोका जा सके। और ये कहाँ पर किया गया, कर्नाटका के अंदर एक पायलट प्रोजेक्ट के रूप में लॉन्च किया गया है ताकि ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट को जो है मिटिगेट किया जा सके। ये हालांकि आपको लगेगा कि ये इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है, लेकिन इसमें कई सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको यहाँ पर डिस्कस करूँगा। पहली बात, Khadi and village industries commission जो है ये एक इंपॉर्टेंट है, उसका इनिशिएटिव है जिसका नाम है project R E H A B करके, reducing elephant human attack using bees, यानी जो ह्यूमन एलिफेंट अटैक है उसमें बीज के थ्रू या मधुमक्खी के थ्रू उसमें अगर आप देखेंगे इस तरह के बॉक्स आपको देखने को मिलेंगे, रिड्यूस करना ताकि मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट जो है वो कम से कम हो, इस बात की इंश्योरिटी की जाए। इनके अलावा ये जो इम्प्लीमेंटेशन किया जाएगा नागरहोल नेशनल पार्क और टाइगर रिजर्व के अंदर किया जाएगा, ये इंपॉर्टेंट इसमें इंफॉर्मेशन है। इनके अलावा Khadi and village जो ये एक तरीके से Khadi and village industries commission जो है उसके थ्रू वेरियस बॉक्सेज जो एस्टेब्लिशमेंट किए जाएंगे और कहीं ना कहीं ये ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट जोन्स को कहीं ना कहीं ब्लॉक करने में या एलिफेंट्स का ह्यूमन हैबिटेशन में एंट्रेंस को रोकने के लिए भी ये काम करेगा। नाइट विजन कैमराज यूज़ किए जाएंगे ताकि क्लैरिटी इसके अंदर प्रॉपरली हो। आपको नीचे कमेंट करना है कि नागरहोल टाइगर रिजर्व जो है वो भारत में कहाँ पर है। सिंपल सा क्वेश्चन है, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे इंफॉर्मेशन है और इसमें जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं एस जयशंकर साहब, ये बोल रहे हैं कि centre to expand air bubble pact with more countries. Air bubble का मतलब क्या है, सिंपली आप समझ लीजिएगा कि एक लिमिटेड फ्लाइट्स को रिज्यूम कर दिया जाए। पहला होता है फुल फ्लेज कमर्शियल फ्लाइट, क्योंकि वो दुनिया में अभी भी जो है वो हमने इम्प्लीमेंटेशन नहीं की क्योंकि सिचुएशन कोविड नाइन्टीन की पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुई। उसके प्लेस पे एक लिमिटेड जो है एक तरीके से एक्ट कर लिया जाए पर्टिकुलर कंट्री से, ताकि फ़्लाइट्स को लिमिटेड पर्सपेक्टिव से रिज्यूम कर दिया जाए। और इन कंट्रीज़ में अगर आप देखेंगे western side south Afri south Saudi Arabia, Kuwait में वेस्ट में होगा और ईस्टर्न साइड में जापान, चाइना और सिंगापुर। इनमें फ़्लाइट्स को फिर से शुरू करने के बारे में गवर्नमेंट जो है सोच रही है, उन पर एक तरीके से एक्सपेंड किया जा सकता है। और भारत जो है दुनिया का सबसे बड़ा एक तरीके से हमने प्रोग्राम लॉन्च किया जिसका नाम था वंदे भारत मिशन, जिसके थ्रू हमने भारतीय नागरिकों को एक तरीके से निकाला और इसमें वेरियस कंट्रीज़ में शामिल हुए। इनके अलावा क्योंकि ये एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है और ये इम्पोर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि बहुत सारे लोग जो है, चाहे वो गल्फ़ कंट्रीज हो, वहाँ पर काम करने के लिए जाते हैं, बहुत सारे रेमिटेंस मिलती है। इनके अलावा चाहे वो वर्किंग हो या स्टूडेंट्स हो, वहाँ पर बड़ी संख्या में लोग जाते हैं, और जिसमें सिंगापुर है, चाइना है, कई जगह पर लोग जो है वो मूवमेंट करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन दी गई है, ये इन्फॉर्मेशन दी गई है हमारी जो फिनिश मिनिस्टर निर्मला सीतारमण और अनुराग ठाकुर जो कि minister of state for finance है, इन्होंने बोला है कि फ़िलहाल कोई प्रपोजल नहीं है पेट्रोल और डीजल को अंडर जीएसटी लाने को लेकर, यानी पेट्रोलियम प्रोडक्ट और डीजल को जो है वो जीएसटी के अंदर, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स के अंदर लाने का फ़िलहाल कोई प्रपोजल नहीं है। आपको पता होगा जब जीएसटी रोल आउट किया जा रहा था तब पांच ऐसे आइटम्स थे जिनको जीएसटी के अंदर इंक्लूड नहीं किया गया था। ये आइटम कौन-कौन से थे, इसमें आप देखेंगे पेट्रोलियम है, petrol, diesel, ATF, natural gas, ये आप इसमें इंफॉर्मेशन देखेंगे। इनके अलावा इन्होंने ये कहा है कि अगर स्टेट ये कोई स्टेट ऐसा फील करता है कि जीएसटी में इसको इंक्लूड किया जाना चाहिए तो सेंट्रल गवर्नमेंट को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, राइट। और फ्यूल प्राइसेस को कम करने के लिए सेंट्रल लेवल पर अपने एक तरीके से हम जो एक्साइज ड्यूटी उसको रिड्यूस किया जा सकता है, बशर्ते स्टेट गवर्नमेंट को भी अपने टैक्सेस को कम करना पड़ेगा। आपको पता होगा क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट के पास रेवेन्यूज़ के बहुत ही लिमिटेड सोर्स है, जिसमें से फ्यूल एक इम्पोर्टेंट है। इनके अलावा अल्कोहल एक इम्पोर्टेंट रेवेन्यू का सोर्स है पर्टिकुलर स्टेट गवर्नमेंट के लिए। इसीलिए बहुत सारे स्टेट जो है वो नहीं चाहते कि जीएसटी के अंदर इसको इंक्लूड किया जाए। इनके अलावा इन्होंने बताया कि 2020 में मार्च में 19 पर बैरल इसका प्राइस था, क्रूड प्राइस था, और अब जो है 65 के आसपास हो चुका है। तो इसमें डिफरेंस इसलिए एक तरीके से है। इनके अलावा बाकी ये चीज़ें जो है पॉलिटिकल चीज़ें हैं, इनके बारे में हम कोई डिस्कशन नहीं करेंगे, राइट। इसके बाद इन्फॉर्मेशन दी गई छोटी छोटी गवर्नमेंट द्वारा, या कह सकते हैं कि हाउस के अंदर या पार्लियामेंट के अंदर, कि 2019 से गवर्नमेंट ने 2000 के जो नोट हैं वो प्रिंट नहीं किए हैं। ये इन्फॉर्मेशन दी गई है ताकि बड़ी करेंसीज जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा सर्कुलेट ना हो। और इसका रीज़न ये हो सकता है कि शायद बड़ी करेंसी के फेक बनने से काफ़ी इकोनॉमिकल लॉस भी हो सकता है, इसलिए एक रीज़न हो सकता है। और हालांकि अपने अपने तर्क होंगे, लेकिन इसमें मिनिमम वैल्यू रखने की कोशिश की जा रही है 2000 नोट्स की। तो इसलिए बोला गया 2000 के नोट्स जो हैं वो दो हज़ार उन्नीस के बाद प्रिंट नहीं किए गए। ये एक इन्फॉर्मेशन दी गई लोकसभा के अंदर, राइट। लेफ्ट हैंड साइड जाएंगे इसी पेज में, इसी पेज में दिया गया कि हरियाणा एंड तमिलनाडु के अंदर institute get national important tank, यानी हरियाणा के अंदर और एक है तमिलनाडु के अंदर, वहाँ पर national institute of food technology entrepreneurship and management bill के थ्रू 2019 के थ्रू दो, दो जगह पर, एक तो हरियाणा में कुंडली है और सेकंड जो है तंजावुर है तमिलनाडु के अंदर, इनको नेशनल इम्पोर्टेंस दी गई है। ये आप ध्यान रखेंगे। The Rajya Sabha on Monday pass the National Institute of Food Technology Entrepreneurship and Management Bill 2019। इसके थ्रू क्या किया गया, that confirm the status of national importance on two food technology institutes at Kundli in Haryana and Thanjavur in Tamil Nadu. ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है और इस तरह की जो रेयर इन्फॉर्मेशन होती है जिसको हम लोग जनरली स्किप कर देते हैं, ये एग्ज़ाम में आने की पॉसिबिलिटी अच्छी होती है और मेंस में ये कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है। इसके बाद पेज नंबर टेन पे हम जाएंगे। पेज नंबर टेन पे आप यहाँ पर देखेंगे, सबसे पहले राइट हैंड साइड बिल्कुल नीचे जाएंगे और इसमें एक चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। बी आर ओ यानी बॉर्डर एंड रोड ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू जो है वो एक पास जो है जल्द से जल्द खोलने के बारे में काम करना शुरू कर दिया है। ये पास कौन सा है या दर्रा कौन सा है, बारालाचा ला पास। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हिमाचल प्रदेश को लेह से कनेक्ट करता है और लेह और लद्दाख की जो कनेक्टिविटी है ये बहुत इंपॉर्टेंट है आर्मी की मूवमेंट के लिए, या जो आर्मी को को लेकर एक तरीके से जो इंफ्रास्ट्रक्चर या जो एक फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं या हम लोग जो राशन जिसको बोल सकते हैं पहुंचाना होता है, वो मोमेंट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इसके लिए इमेज जो है वो काम करना शुरू कर दिया। समय से पहले बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने जो है काम करना शुरू कर दिया। आपके लिए क्वेश्चन है कि जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है वो किस मिनिस्ट्री के अंडर काम करेगा, ये आपको नीचे कमेंट करना है। इनके अलावा ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बारालाचा जो दर्रा है ये जास्कर रेंज के थ्रू और सब ज़ीरो फ्रीजिंग कंडीशंस के अंदर कैसे 15 से 20 फीट तक एक स्नो एक्यूमुलेशन होती रहती है और कंडीशंस यहाँ पर चैलेंजिंग है। एवलांचेस जैसी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती है और एडवर्स वेदर के अंदर ये कहीं ना कहीं मेजर कनेक्टिविटी का एक इम्पोर्टेंट एक तरीके से प्लेस हो सकता है, राइट। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे इंडिया का जो आर्म इंपोर्ट है, यानी जो वेपन हम इंपोर्ट करते हैं वो 33% कमी हुई है। ये एक रिपोर्ट है स्वीडिश थिंक टैंक के मामले में। इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे जो ड्रॉप्स है वो कहीं ना कहीं इसलिए हुआ क्योंकि एक प्रोक्योरमेंट प्रोसेस में कॉम्प्लेक्सिटी या एक तरीके से चैलेंज हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे arms import decrease by 33%, ये एक रिपोर्ट आई है Stockholm International Peace Research Institute की। इनके अलावा भारत इन सब के बावजूद सेकंड हाईएस्ट इंपोर्टर है वेपन्स का सऊदी अरेबिया के बाद। यहाँ पर आप देखें क्योंकि सऊदी अरेबिया की एक अलग सिचुएशन है, सऊदी अरेबिया जो है मोस्टली वेपन इंपोर्ट करता है, भारत जो है कुछ अपने लेवल पर भी डेवलप करता है। इसीलिए कई बार गवर्नमेंट का एक इनिशिएटिव होता है कि हम अपने लेवल पर डेवलप करें वेपन्स को, या सेल्फ रिलायंसी होनी चाहिए वेपन्स को डेवलप करने के मामले में। रशिया अभी भी लार्जर सप्लायर की तरह है, हालांकि रशिया से जो वेपन हम खरीदते हैं उसमें एक ड्रॉप आउट देखने को मिला है 70 से 49% तक ये ड्रॉप आउट है। इनके अलावा यूएस सेकेंड लार्जेस्ट आर्म सप्लायर है। इन सब के अलावा फ्रांस और इसराइल, इन सबसे, इन दोनों कंट्री से हमारा जो वेपन ट्रेड है या हम वेपन इंपोर्ट करते हैं वो इंक्रीज हुए, और इन सब में जो फ्रांस है उनसे सबसे ज़्यादा इंक्रीज हुए। इसी तरीके की जो इन्फॉर्मेशन है वो पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में भी है, और पाकिस्तान ने भी 2011-15 से 2016-20 के बीच में उनका इंपोर्ट कम हुआ है, लेकिन चाइना अभी भी 61% इंपोर्ट का एक पार्टनर है उनका, और उन्होंने ऑर्डर दिए हैं जो कि लॉन्ग टर्म ऑर्डर होंगे 2028 तक कि 50 कम्बैट एयरक्राफ्ट, 8 सबमरीन्स। ये बड़ा ऑर्डर है, जो सबमरीन्स होती है ये बहुत कॉस्टली पड़ती है, राइट। तो ये 8 सबमरीन्स होगी और 4 frigate from China and 4 frigates from Turkey, ये उन्होंने ऑर्डर दिया है। इनके अलावा क्योंकि सबमरीन्स हो गया, एयरक्राफ्ट कैरियर हो गए, इस तरह की जो चीज़ें होती है ना ये बहुत बहुत कॉस्टली है और ये डेवलप करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि नेवल, नेवल फोर्सेज को स्ट्रेंथ देने के लिए नेवल इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना इम्पोर्टेंट है। इनके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने bat Supreme Court bats for great Indian bustard. Basically information क्या है, हाई वोल्टेज वायर की वायर की वजह से जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है ये एक तरीके से क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज़ के अंदर काउंट की जाती है और भारत और पाकिस्तान दोनों तरफ ये कहीं ना कहीं विजिट करती है। मोस्टली राजस्थान और दूसरी साइड जो है पाकिस्तान की वहाँ पर ये रहती है। लेकिन इसमें सुप्रीम कोर्ट की एक तरीके से सुनवाई चल रही है, डिस्कशन चल रहा है कहीं ना कहीं कि कोऑर्डिनेशन किया जाए और इसमें डिस्टर्ब ना हो कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज़ को नुकसान भी ना पहुँचे और जो हाई वोल्टेज वायर है या जो डेवलपमेंट है उसको भी कंटिन्यू किया जा सके, राइट। इसके बारे में 2020 में क्वेश्चन आया था UPSC में, क्वेश्चन नंबर 95 आप देखेंगे, With reference to Indian desert national park which of the following statement are correct, ये क्वेश्चन आपको नीचे कमेंट करना है। It is spread over two district. Indian desert national park के बारे में बताया गया कि दो डिस्ट्रिक्ट के अंदर स्प्रेड है या दो डिस्ट्रिक्ट में फैला हुआ है। सेकंड स्टेटमेंट बोल रही है there is no human habitation inside the park, यहाँ पर कोई मानव हैबिटेशन नहीं है। इनके अलावा थर्ड इंपॉर्टेंट है it is one of the natural habitats of great Indian bustard. इन तीनों स्टेटमेंट में से कौन-कौन सी सही है वो आपको नीचे कमेंट करना है। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं भारत के मरु राष्ट्रीय उद्यान के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं। यह दो जिलों में विस्तृत है, उद्यान के अंदर कोई मानववास स्थल नहीं है। और थर्ड स्टेटमेंट है यह ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के प्राकृतिक आवासों में से एक है। यहाँ पर ये कूट देखेंगे, ऑप्शन देखेंगे, इनका प्रयोग करते हुए आप जो है आंसर करें। इसके बाद पेज नंबर, अ, 13 पे हम जाएंगे फॉरेन अफेयर में, और 13 नंबर पेज पे एक इन्फॉर्मेशन जो है वो इम्पोर्टेंट है। वो इन्फॉर्मेशन क्या है आपको पता होगा, वेस्टर्न एशिया, मैं लगातार डिस्कशन कर रहा हूँ कि वेस्टर्न एशिया या मिडल ईस्ट जो है कंटिन्यू न्यूज़ में है। उसी कड़ी में आज भी एक इन्फॉर्मेशन है, Iran unveils underground missile facility, right. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि ईरान ने अपने एक अंडरग्राउंड फैसिलिटी को इनोग्रेट किया है। ये फैसिलिटी कहाँ पर होगी इसके बारे में इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है। रीजन इज़ that क्योंकि वेरियस सैटेलाइट लो, जो वो रडार में रखती है, चाहे वो यूएस है या अलग-अलग एजेंसीज है। इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे ये रिपोर्ट्स आई कि जनरल हुसैन सलामी, इन्होंने, अ, ये कहा कि क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइल के थ्रू एम्पावर किया जाएगा फोर्स नेवी को, और ये फैसिलिटी जो है कहाँ पर लोकेट की जाएगी इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन जो है नहीं दी जाएगी। 2011 से अगर हम देखें तो अंडरग्राउंड फैसिलिटी जो है अक्रॉस द कंट्री वो इंक्रीज कर रहे हैं, जिसमें स्ट्रेट ऑफ हार्मुज एक स्ट्रेटजिक लोकेशन जो है उस पर के आसपास हो, या इन्होंने ये कहा कि ये 2000 किलोमीटर तक की डिस्टेंस जो कवर कर सकती है, जो कि western Asia including Israel, Israel पर भी ये कहीं ना कहीं अटैक कर सकती है, या उनकी रेंज में होगा। इनके अलावा यूनाइटेड स्टेट्स और वेस्टर्न अलाइज जो ईरान का मिसाइल, मिसाइल प्रोग्राम था उसको एज ए थ्रेट की तरह देखते हैं, क्योंकि न्यूक्लियर प्रोग्राम में, अ, जैसे 2015 के बाद जो में जो कमिटमेंट किए गए थे उससे उनको कम, उस, अ, इजरा-, ईरान ने कंप्लीट नहीं किया। इसकी वजह से 2018 के अंदर अमेरिका और यूएस और ईरान के बीच में जो डील थी, या जिसको ईरान की न्यूक्लियर डील बोलते हैं, उससे, उससे विड्रॉ किया गया। इसके बाद यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि बैलिस्टिक मिसाइल के वेरियस एक्सरसाइज को जो है अंडरग्राउंड लेवल पर कवर किया जा रहा है, और स्ट्रेट ऑफ हार्मुज के आसपास का एरिया जो है वो इम्पोर्टेंट है। इनके अलावा कहीं ना कहीं अमेरिकन एयरक्राफ्ट कैरियर भी इसके आसपास आपको देखने को मिलेंगे, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको आपसे कई बार सवाल हो सकते हैं कि ये, अ, जो बैलिस्टिक मिसाइल है और क्रूज मिसाइल, इन दोनों में डिफरेंस क्या है, तो सिंपली अगर डिफरेंस को समझना है, मैं एक वर्ड में इनके डिफरेंस को थोड़ा सा डिफाइन कर दूं।
सी और बी दो वर्ड यूज किए गए हैं, सी से छोटा और बी से बड़ा, यानी बैलिस्टिक मिसाइल जो होगी वो बड़ी कैपेसिटी रखती है, बड़ी रेंज चाहिए और बड़ी मिसाइल होगी तो इसके लिए क्या होगा, फ्यूल की कैपेसिटी अलग होगी, यहाँ पर इंजन की रिक्वायरमेंट अलग होगी, स्पीड अलग हो सकती है, तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा मिसाइल की स्पीड जो है वो मैक के अंदर काउंट की जाती है, यानी साउंड के कंपेयर में जो स्पीड होगी मिसाइल की उसको मैक बोलते हैं। इसमें एक तक हो सकती है, यानी सबसोनिक एक से पाँच मैक तक की स्पीड होगी तो सुपरसोनिक, और पाँच मैक से ऊपर अगर जा रही है तो हाइपरसोनिक मिसाइल सिस्टम भी बोलते हैं। तो वेरियस मिसाइल सिस्टम को आपको पढ़ना है, ये आपके सिलेबस का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है और अगर आप नहीं पढ़ते हैं तो शायद नुकसान होगा, क्योंकि जैसे जैसे हम देख रहे हैं टेक्नोलॉजी का पार्ट लगातार इंक्रीज किया जा रहा है तो क्वेश्चन पेपर टफ से टफ बनाया जा रहा है। उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने प्रिपरेशन को भी टफ करें। इनके अलावा यहाँ पर छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है। होलसेल प्राइस इंडेक्स में जो इन्फ्लेशन है वो उसमें 27 मंथ्स की हाई देखने को मिला। होलसेल प्राइस इंडेक्स और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, इनके बारे में मैंने कल डिस्कशन भी किया था और मैं कोशिश करता हूँ कि छोटे-छोटे लाइफ के एग्जांपल से आपको समझा सकूँ जिससे हम सिंपली इकोनॉमी को कनेक्ट कर सकें। फॉर एग्जांपल मैंने कल बताया था कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और होलसेल प्राइस इंडेक्स में क्या अंतर है, तो आप सिंपल, क्योंकि अगर आप पढ़ रहे हैं तो एजुकेशन से ही कनेक्ट कर सकते हैं। एक सिंपली अगर हम पेन खरीदते हैं तो ये कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के अंदर काउंट किया जा सकता है, क्योंकि हम एक ही आइटम जो खरीद रहे हैं। होलसेल का मतलब क्या है कि थोक में कोई चीज़ें खरीद रहे हैं, कि एक नहीं हम खरीद रहे हैं, आप बीस पेन खरीद रहे हैं तो आपको कुछ रियायत मिलेगी, कुछ छूट मिलेगी, तो ये होगा होलसेल प्राइस। यानी बड़े लेवल पर जब चीज़ें होती है तो होलसेल। और क्योंकि कंज्यूमर प्राइस जो है एक्चुअल में एक पेन की कीमत डायरेक्ट असर करती है, क्योंकि सारे के सारे होलसेल प्राइस में नहीं खरीदेंगे, राइट, तो इसलिए डायरेक्ट असर करती है। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसीलिए इन्फ्लेशन को एनालिसिस करने के लिए, मुद्रास्फीति को एनालिसिस करने के लिए, महंगाई को एनालिसिस करने के लिए कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का यूज़ करता है। 2020 में ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो मैं प्रैक्टिकली अटैच करवा रहा हूँ आपसे क्वेश्चन ताकि मैक्सिमम जो है आप इसमें सोल्व कर पाएँ। इनके अलावा भारत का जो ट्रेड डेफिसिट है वो वाइडन हुआ है twelve point six two billion dollar के आसपास। ये डेटा याद करना ज़रूरी नहीं है, ये हर मंथ चेंज होता रहता है, राइट। तो एक साल का डेटा जो है वो कंपाइल करेंगे आप, हर मंथ का हर वीक का डेटा को जो है ध्यान ना रखें, क्योंकि ये फिर बाद में कन्फ्यूजन क्रिएट करेगा। एक इन्फॉर्मेशन टाइप में है, आप इसको समझिए चीज़ें क्या हो रही है, कैसे चीज़ें। और ट्रेड डेफिसिट होने का मतलब क्या, व्यापार घाटा होने का मतलब क्या है, सिंपल सी चीज़ें हैं कि आयात कम ज़्यादा कर रहे हैं और एक्सपोर्ट जो है कम कर रहे हैं, या एक्सपोर्ट और इंपोर्ट में जो गैप है उसमें हम लोग हमारे अगेंस्ट है। और अगर twelve point six two billion dollar का जो गैप है, डेफिसिट है, उसका मतलब क्या होता है कि क्योंकि ट्रेड जो मोस्टली होता है फॉरेन ट्रेड, वो होता है करेंसीज के अंदर, फॉरेन करेंसीज के अंदर, और जिसमें यूएस डॉलर जो कि एक फॉरेक्स रिजर्व का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, उसमें कहीं ना कहीं ये इम्पेक्ट कर सकता है। तो ज़्यादा ट्रेड डेफिसिट नहीं होना चाहिए। ट्रेड डेफिसिट होना गलत बात नहीं होती अगर आपकी इकोनॉमी रिज्यूम होती है, लेकिन ट्रेड डेफिसिट अगर एक लिमिट क्रॉस करता है तो वो कहीं ना कहीं एक चैलेंज है। इनके अलावा चाइनीज़ फैक्ट्री ने अपने आउटपुट रिटेल सेल्स को एक्सेलरेट किया है, इस तरह की इन्फॉर्मेशन दी गई। डेटा ये शो करता है कि चाइना अपनी इकोनॉमी के रिकवरी के पाथ पर जो है कंटिन्यू है। रिसेंटली हमने पढ़ा था कि एग्रेसिव फाइव ईयर प्लान चाइना का, जिसके थ्रू वो जो है वेरियस सेक्टर के अंदर काम करेगा, जिसमें हाइड्रो पावर से लेकर कार्बन एमिशन को कम करना या डैम से लेकर वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में सेल्फ रिलायंसी को लेकर काम करेगा। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी न्यूज़ सेक्शन से। एडिटोरियल पेज पे जाएंगे, एडिटोरियल में आप देखेंगे ये जो तीनों आर्टिकल है ये हो रहे हैं इलेक्शंस पर, जो इलेक्शन इस टाइम फाइव स्टेट्स के अंदर है और उनके बारे में डिस्कशन कर रहा है कौन हारेगा कौन जीतेगा। उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है ये वाला आर्टिकल पोल पोजीशन करके। ये आर्टिकल बेसिकली सुप्रीम कोर्ट का एक रिसेंटली ऑर्डर आया था और एक तरीके से जजमेंट आप बोल सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है, स्टेट इलेक्शन कमीशन क्या है बेसिकली 73 और 74 जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुए थे, जिसके थ्रू लोकल गवर्नमेंट के, चाहे वो रूरल लेवल पर हो, अर्बन लोकल बॉडीज हो, रूरल लोकल बॉडीज हो, या थर्ड टीयर बोल सकते हैं इलेक्शंस का, या आप कह सकते हैं डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन एक वर्ड यूज़ किया गया था। UPSC ने भी ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था कि लोकल लेवल पर इलेक्शन कंडक्ट करवाने का मतलब क्या होता है, एक डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन हो, राइट। इनके अलावा इसमें इलेवेंथ और ट्वेल्थ शेड्यूल क्रिएट करी गई, वेरियस सेक्शंस इसमें इन्वॉल्व किए गए। और अगर आप रूरल एरियाज़ की बात करें 29 सब्जेक्ट इंक्लूड किए गए इलेवेंथ शेड्यूल में, ट्वेल्थ शेड्यूल में 18 सब्जेक्ट इंक्लूड किए गए। इन सब के बाद सुप्रीम कोर्ट का अब जजमेंट क्या है, क्योंकि इनके इलेक्शन जो है स्टेट इलेक्शन कमीशन कंडक्ट करवाता है, न कि जो सेंट्रल लेवल पर इलेक्शन कमीशन है। दोनों में डिफरेंस होता है। सेंट्रल जो इलेक्शन कमीशन है वो लोकल इलेक्शन जो है उनको कंडक्ट नहीं करवाता, इसको ड्यूटी है स्टेट इलेक्शन कमीशन की, राइट। इसमें अभी रिसेंटली जजमेंट क्या थी, सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला था कि इसके अंदर कोई भी, अगर आप इलेक्शन की ऑटोनॉमी या इलेक्शन की स्वतंत्रता की बात करते हैं तो स्टेट इलेक्शन कमीशन में ब्यूरोक्रेट्स की जो प्रेजेंस नहीं होनी चाहिए, यानी गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव की परमिशन जो प्रेजेंस नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इलेक्शन करने का मतलब क्या होता है, फ्री एंड फेयर मैनर में इलेक्शन हो और पॉलिटिकली लोगों को ये राइट हो कि जिसको वो चाहते हैं वो कहीं ना कहीं जीते। और ये पूरा का पूरा केस कहाँ पर था, गोवा के अंदर एक ये केस हुआ था, वहाँ पे लॉ सेक्रेटरी को एडिशनल चार्ज दिया गया था स्टेट इलेक्शन कमीशन का। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि इस तरह की जो चीज़ें हैं ये कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट को एक मजाक जैसी चीज़ें लगती है, इस तरह की चीज़ें नहीं होनी चाहिए। और आर्टिकल 142 के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने अपनी जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर उसका यूज़ करते हुए बोला कि इस तरह की चीज़ों को इमीडिएटली रोका जाए। अगर कोई इसी इस तरह की पोस्ट को होल्ड कर रखा है तो उसको इमीडिएटली रेजिग्नेशन जो है देना पड़ेगा। यानी स्टेट इलेक्शन कमीशन की जो बॉडी है जिसका काम है फेयर इलेक्शन करवाना, और अगर फेयर इलेक्शन होगा तो इसमें स्टेट के जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनका रिप्रेजेंटेशन नहीं होना चाहिए। उसमें वेरियस जो इलेक्शंस कमीशन से ही जुड़ी या स्टेट इलेक्शन कमीशन से जुड़ी लोग ही उसमें कंडक्ट करवाएँ ताकि फेयर हो। इसके बाद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर भी दिया कि इलेक्शन जो है इसी मंथ यानी मार्च में या अप्रैल में जो कंक्लूड करवाया जाए गोवा के अंदर, राइट। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आर्टिकल 142, आप ध्यान रख सकते हैं। इसके अलावा स्टेट इलेक्शन कमीशन का भी एक इम्पोर्टेंट रोल है। इसके बाद पेज नंबर सेवन पर जाएंगे। पेज नंबर सेवन में क्योंकि क्वाड के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, क्वाड में हो क्या रहा है, किन चीज़ों पर डिस्कशन किया गया है। क्वाड चार कंट्रीज़ का एक ग्रुप है जिसमें यूएसए है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है और इंडिया यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इन सब के बीच में यहाँ पर डिटेल में फिर से एनालिसिस किया गया, क्योंकि एक टॉपिक को 20 बार डिस्कशन करना ये लगता है कहीं ना कहीं हमने बेसिक चीज़ों को कनेक्ट किया है। उसके बाद आप आपकी मर्जी, आप इस आर्टिकल को पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, नहीं पढ़ना चाहें तो नहीं पढ़ सकते। लास्ट आर्टिकल जो हमें कवर करना है वो है global leader in the post Covid era, कि भारत कैसे ग्लोबल लीडर की तरह एक नज़र आएगा पोस्ट कोविड ईरा के अंदर। यह आर्टिकल इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि रमेश पोखरियाल निशंक जो है वो एजुकेशन मिनिस्टर हैं, और एजुकेशन मिनिस्टर अगर गवर्नमेंट की कुछ बात करें, हालांकि हो सकता है क्योंकि गवर्नमेंट के बारे में बढ़ा चढ़ा कर बोला जाए, लेकिन गवर्नमेंट पॉलिसीज़ के बारे में सवाल आपसे होंगे और इसीलिए गवर्नमेंट पॉलिसीज़ को समझना ज़रूरी है। तो यहाँ पर बोला गया during the pandemic India has initiated education reform and become the pharmacy of the world. यानी पेंडेमिक के दौरान दो चीज़ें हुई है, एजुकेशन रिफॉर्म्स हुआ और फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड, इस चीज़ को लेकर कहीं ना कहीं डिस्कशन किया गया। जनवरी 2011 के बाद, क्योंकि लास्ट केस जो आया था पोलियो का, उसके बाद 2014 के अंदर, 2014 के अंदर भारत को पोलियो फ्री डिक्लेयर किया गया। 16 जनवरी को नेशनल वैक्सीनेशन डे है, डे मनाया जाता है 16 मार्च को, सॉरी 16 मार्च को नेशनल वैक्सीनेशन डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। और आज 16 मार्च ही है। आपको पता होगा 16 जनवरी 2021 को भारत में कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन का जो है इम्प्लीमेंटेशन शुरू हुआ। दो इमरजेंसी यूज़ के लिए दी गई थी वैक्सीन, जिसमें कोवैक्सीन और कोविशील्ड है। कोवैक्सीन, कोवैक्सीन को हालांकि clinical trial word use, word use किया गया था, बाद में अभी उसको रिसेंटली हटा दिया गया। इसके बाद पेंडेमिक के दौरान हमने एक वर्ड जो बार बार सुनने में आया, आत्मनिर्भर भारत, सेल्फ रिलायंट इंडिया, और इसका एक रिजल्ट क्या है, कोविड नाइन्टीन वैक्सीन इसका एक रिजल्ट है, क्योंकि हमने अपने लेवल पर कोविशील्ड और कोवैक्सीन जो डेवलप करी। इनके अलावा आने वाले टाइम में हो सकता है नोवोवैक्स, जिसमें सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की पार्टनरशिप है। हालांकि जो एस्ट्राजेनेका की जो वैक्सीन है उसको लेकर एक कंसर्न भी है। हमने देखा कि वेस्ट यूरोपियन कंट्रीज़ जो है कई सारी, वो कहीं ना कहीं उसको होल्ड पर कर, उन्होंने अपने प्रोग्राम को, इम्प्लीमेंटेशन को होल्ड किया, क्योंकि एक ब्लड क्लोटिंग की जो प्रॉब्लम आ रही है या जो खून का थक्का आप हिंदी में बोल सकते हैं, वो कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लम आ रही है कि उसमें कहीं ना कहीं चैलेंज कर रहा है। हालांकि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से एक स्टेटमेंट दिया गया कि ये सारी चीज़ें सही नहीं है और ये बिल्कुल सेफ एंड सिक्योर है। इनके बाद दुनिया भर में वैक्सीनेशन को लेकर, क्योंकि वैक्सीन जब बन गई थी तो ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर भारत ने दुनिया भर को वैक्सीन भेजी और वैक्सीन नेशनलिज्म को सपोर्ट नहीं करते हम लोग, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के कोवैक्स प्लेटफॉर्म को सपोर्ट करते हैं। कोवैक्स यानी दुनिया भर को बिना किसी रिस्ट्रिक्शंस के वैक्सीन भेजा जाए ताकि सेव किया जा सके इस तरह की चीज़ों से। और अब तक भारत ने लगभग सेवेंटी कंट्रीज़ में वैक्सीनेशन भेजी है, इस बात को इंश्योर करते हुए कि डोमेस्टिक डिमांड को भी कहीं ना कहीं डेवलप किया जा सके या उसको पूरा किया जा सके, राइट। इन सब के अलावा अगर आप देखेंगे कोविड नाइन्टीन टेस्ट किट्स हो या सैनिटाइजेशंस हो, इफेक्टिव पीपीई किट्स हो, मास्क को अवेलेबल करवाने के मामले में भारत ने काम किया है और न केवल अपने लिए बल्कि दुनिया भर के देशों के लिए अवेलेबल करवाया। इसी को बोलते हैं वसुधैव कुटुम्बकम, यानी विश्व ही एक परिवार है, इस तरह की थ्योरी। ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर नेशनल एजुकेशन पॉलिसी हुई। हालांकि दो हज़ार बीस के प्री में इससे कोई सवाल नहीं था, लेकिन उम्मीद करिए दो हज़ार इक्कीस में सवाल आपसे हो सकता है, तो प्लीज़ इसको, इसको ज़रूर पढ़ के जाए। इसकी पीडीएफ और पीपीटी अगर मुझे मिल गई तो मैं आपको Telegram पे अवेलेबल करवा दूंगा अभी, ठीक है, आज ही, मतलब ये जैसे वीडियो कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में कैसे फोकस कर सकते हैं, रिसर्च एंड इनोवेशंस पर कैसे काम किया जा सकता है, इन सब चीज़ों को लेकर डिस्कशन किया गया, जिसमें आई I T I am के अंदर मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन है, रिसर्च यूनिवर्सिटीज़ है। इनके अलावा दो हज़ार इक्कीस बाईस का जब बजट प्रेजेंट किया गया तब बोला गया कि नेशनल रिसर्च फाउंडेशन जो है इसमें एस्टेब्लिशमेंट किया जाएगा प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइज़र के थ्रू, जिसमें आने वाले पाँच साल में फिफ्टी थाउजेंड करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। ये एक इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगी। इन सब के बाद, और क्योंकि यहाँ पर ये बोला गया एंड में कि पूरे देश को प्राइम मिनिस्टर साहब ने वैक्सीनेशन करवा के एक मैसेज दिया है कि सभी को बिना किसी डर के और कॉन्फिडेंस के साथ वैक्सीनेशन पार्टिसिप-, के अंदर पार्टिसिपेट करना चाहिए और स्वर्णिम भारत या गोल्डन इंडिया के लिए मिलकर हम सब काम कर सकते हैं। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी आज के The Hindu newspaper में। थैंक यू ऑल, जय हिंद।